तो भाईया देख सकते हो, आज हम लोग देखने वाले Class12 हिंदी का एकदम वाइरल पेपर, जो किया, UP Board ने खुद जारी किया, UP Board ने अपनी वेबसाइट पे जारी किया है, Class12 हिंदी का देख सकते हो, पूरा मौडल पेपर देखेंगे, और अगर आप इस मौडल पेपर को त यार चरूर करना है ठीक है यह खुद यूपी बोर्ड ने अपनी विबसाइट पर जारी किया है आपको बता देंगे आपको इसे डाउनलोड भी कैसे करना है मस तरीके से आपको इसे तयार कर लेना ठीक है तो भाई प्लीज वीडियो को सुरू से लेकर आखी तक जरूर देखो यह उपर आपको लिखा है प्रतिदर्स प्रस्ण पत्र 2023 कच्छा बारा समान हिंदी का पेपर है ठीक है यह आपका यूपी बोर्ड की वेबसाइट पर ही जारी किया गया है मॉडल पेपर है ठीक है और इसी टाइप के क्वेशन आपके आएंगे ठीक है पूरा पहले का नंबर क्वेशन देख सकते हैं आप लोग का नंबर क्वेशन कह रहा है सिच्छा का इच्छा का उद्देश निबंद के लिखक है लेखक है सिच्छा का उद्देश निबंद के लिखक कौन है ठीक है ठीक है Osirajat दाक्टर संपूरानन जी चार ओप्सण दिए तो कौन है आपके सिच्छा को उद्देश निभन के लेखा है डाक्टर संपूरा नंजी तो आपको सिंपल इस पे टिक कर लेना है आगला क्वेशन देख सकते हो सारे क्वेशन मोश इंपोर्टेंट इनसे पेपर में फसेंगे जरूर ठीक है आगला क्वेशन है ललू-लाल की रचना है ललू-लाल की रचना है कौन से इन में सी पहला कहरा है सूक सागर फिर है प्रेम सागर परिच्छा गुरू रानी केत्की की कहानी तो इन चारों अप्सन में कौन सी ललू-लाल की रचना है तो ललू-लाल की रचना है इसमें से प्रेम सागर तो प्रेम सागर पे टि पर आपको टिक कर लेना है, most important question देख सकते हो, पूरा क्योंकि बोर्ड की website पर ही है, तो ये आपके most important question हो जाते है, इस बार के exam के लिए, ठीक है, आगला question देख सकते हो, आवारा मसीह के रचनाकार है, मलब ये जो आवारा मसीह रचना ये किसकी है, ठीक है, तो ये आपको एक कर लेना है, अगला question देख सकते हो, बारा भट्टी की आत्मकथा के लेखक है, बारा भट्टी की आत्मकथा के लेखक कौन है, चार अफसन है, महाविर प्रसाद दिवेदी, सरदापूर सिंग, वास्देव स्रड़ागरवाल, हजारी प्रसाद दिवेदी, तो बारा दूसरे नंबर के का नंबर से अंगा नंबर के होंगे, वो आपके पद्यसाहिते से होंगे, देख सकते हो, दूसरे का का नंबर, तो आप देखते हैं, दूसरे का का नंबर, question, देखो, question कह रहा है, कामाईनी किस युग की रचना है, most important question है, कामाईनी किस युग की रचना ह और जैसंका प्रसाद जी चाया वादी युक्के एक लेखागे तो ये रचना भी किस युक्की हो जाएगी चाया वादी युक्की तो इसमें दूसरा नमबर आप्सन से हो जाएगा चाया वादी युक्की तो simple option दूसरा number से हो जाएगा आप देखो अगला number question देखते हैं दूसरे का खा और most important यार इंको एक एक को तयार जरूर करने आपको आगला कहरा है निमलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युक का है तो इसमें रामधारी सिंग दिनकर जी जो है ये कौन से है प्रगतिवादी युक के आप ऐसे भी समझ सकते हो अगर देखो यहाँ पे तीनों पे दास दास लगा है लेकिन ये क्या एकदा मलग दिख रहा है तो यही वाला option सही हो जाएगा ठीक है दूसरे का गा नंबर question पे आते है तार सब तक का प्रकासन वर्स सबसे ज़्यादा महतपूर question है हर साल पुझाता है इसे तो जरूर तयार करना कि तार सब तक का प्रकासन वर्स क्या है तो तार सब तक का जो प्रकासन वर्स है वो है 1943 इस भी ठीक है तो ईसका दूसरा नंबर ओप्सन से हो जाएगा आगर है दूसरे का घानंबर दिवेधी युक्त की रचना नहीं है तो दिवेधी युक तो नहीं है तो ने चाया वाद की तो यह दिवर्धियों की तो नहीं है, ठीक है, अगला question देखते हैं आप, देखो, अगला question है यहां पे देखो कया रहा है कि आश्त चाप के कवी उनका संबन भक्ति कालकी किस साखा से, आपको इसके अगले पेच में चार आफसन दिए गए देखो उनको देखते हैं ठीक है देख सकतो ये चार आफसन आपको दिए गए आप उसी question के राम भक्ति साखा से ज्याना असराही साखा से प्रेमा असराही साखा से है क्रस्न भक्ति साखा के मनलब जो आपके आश्ट लेना क्रस्न भक्ति साखा ठीक है तो देख सकते हो ये आपके question number one और question number two मिला के 10 question पूछी जाते है गद्यसाइट और पद्यसाइट से और इसमें से एक एक नंबर से मिला के 10 नंबर आपको मिलते है most important question थे क्योंकि ये UP board ने model paper जारी किया है तो ये question भी most important हो जाते है तो आपको एक-क question को रट लेना एकदम ठीक है अगला question की तरफ चलते हैं अगला question देख सकते हैं यहाप तीसरा number question है मारा ठीक है देखो तीसरा number question क्या कह रहा है दिये गए गद्यांस पर आधा निमलिखित प्रस्णों का उत्तर दीजिए ठीक है आपको दिये गए गद्यांस आपको दो गद्यांस दिये गए और बीच में लगए अथवा चाहिए उपर वाला गद्यांस करो या नीचे वाला गद्यांस करो आपको 10 number मिलेंगे ठीक है 10 number आपको एक गद्यांस सॉल्व करने का मिलेगा दोनों में से जो आता हो वो कर सकते हो तो पहला number पड़ो दरती म प्रत्वी की देखो सजाया है तो यह आपको एक गद्यांस दिया गया आपको पाच प्रत्वी पूछे गए है पहला उपर यूग गद्यांस का संदर्व सहीत अनुवात कीजिए तो आपको संदर्व लिखने के लिए क्या करना होगा इसके पार्ट का नाम पता होना चाहि हो यहाँ से आपसे नहीं द हरतलों के जर्व देखे तो ब्रत्वी उफront होना यहाँ परत्वी दिख रहा है तो धरति माता हो प्रत्वी बार बार आ रहा हैं तो यह किस चाहितर का आपका राश्व का सफुल तो आपको पढ़ने से पता चल जाएगा। तो इसका आप गध्यान्स का संदर भी लिख सकते हूँ, क्या लिख सकते हूँ? अगला है धर्ती वसुंदरा क्यों कहलाती है तो देखो आपको उपर ही लिखा गया है धर्ती माता की कोक में जो अमूल ने दिया भरी है जिनके कार वह वसुंदरा कहलाती है तो किस कार से कहलाती है इसका आपका एंसर कहा है पहली लाइन पर ही लिखा है धर्ती माता की कोक मे एफ कि आपको तक भरती माता की कोप में चौप लोटिय हैं उससे कोंन परचित नहों चाहे का एतने का क्या करना व्याख्या लिखनी है ठीक है तो व्याख्या भी लिख लोगे असानी से फिर आप प्रत्वी की देख को किसने सजाया है तो प्रत्वी की देख को किसने सजाया है यहां पर लिखना देखो आप से का गया लाखो करोड़ों वर्सों से अनेक प्रकार की धात्यों को प्रत तरीके से धूर के लिख सकते हो ठीक है दस नंबर आपको इससे मिलेंगे अगर ये वाला आता है तो ठीक है ये नहीं आता तो नीचे आपको देखो ये एक दिया गया असोग के फूल उसी मस्ती से हस रहा है पुराने चितर से इसे देखने वाला उदास होता है ठीक है ये यहां पर नीचे भी पांच प्रस्न दिए गए इससे भी आपको 10 नमबर मिलेंगे मादलब चाहा उपर वाला कल लो या नीचे वाला कल लो जो आपको एक आता हो वो कल लो 10 नमबर आपको इससे मिल जाएगे ठीक है तो ठीक है चार प्रस्न ये एक प्रस्न इसके अगले पेश पे तो उसको भी दिखा देंगे सिंपल आपको इस पूरे पद्यांस को पढ़ना और इन प्रस्नों के उत्तर देने जो प्रस्न बनब चाहिए ये वाला पद्यांस कर लो एक पद्यांस और दिया गया यहां पर देखत ठीक है यह आपको पवंद उतिका चैप्टर का आप असानी से पैचान भी सकते हो ठीक है यह सिंपल आप यहां देख सकते हो अथ्वाला लगा हुए चाप यह वाला कर लो यह पांच क्वेशन कर लो दस नंबर मिलेंगे यह उस पेज पर जो था यह वाला दूरुबलता का दूरुबलता का ही चिन विशेश सपत है आप यह वाला भी कर सकते हो जो इनमें से आता हो आप कर लो दस नंबर आपको मिल जाएंगे तो इन दोनों पद्यास को याद चरूर कर लेगा ठीक है अगला क्वेशन देखते हैं ठीक है अब यह भी बता देंगे आपको इसे डा लेखक का आप क्या लिखिए जीवन परचा लिखिए अचार हजारी परसाद दिवेदी एपीजे अब्दुलकलाम वास्दो स्रड़ अगरवाल तो इन तीनों में से किसी एक का लिखो आपको इसमें से भी पाच नंबर मिलेंगी तो इस टाइप से आप लिख सकते हो ठीक ह आपको यहाँ पर लेकों का लिखना है यहाँ पर कवियों का लिखना है इससे भी एक का लिखना है इससे भी पाच नंबर मिलेंगे कावाले से और इससे भी पाच नंबर मिलेंगे ठीक है तो एकदा मस तरीके से इनके जरूर तयार कर लेंगे क्योंकि देख सकते हो जब य द्रू यात्रा कहानी की कथा वस्तु अपने सब्दों में लिखो तब भी पांच नमबर मिलेंगी तो यह क्वेश्चन कर सकते हैं अगला प्रस्दक्या साथ स्वापठित खंड कावे के आधार पर किसी एक खंड के प्रस्द का उत्तर दीजिए ठीक है आपको जो खंड काव आप रस्मीरती हो या मुक्ती यगि हो, त्यांग पती हो, अलोग प्रत तो या सथी की जीट हो इन में से जो भी खंड का वे आपको आपकी श्कूल में बढ़ायागी हो वह आला, आम मस तरीके से लिख सकते हो ठीक है और आपको इससे नमबर कितने मिलने थीडिए इन वह आपको पढ़ाया गयों आप मस तरीके से लिख सकते हो आप पाँच नमबर आपको पूरे मिल जाएंगे चाहे आप रस्मीरती लिखो स्रवल कुमाल लिखो मुक्तियागी लिखो त्याकपती लिखो अलोपरत या सत्तिकी जी ठीक है पाँच नमबर का था अगला देखो आठ विद्वान वक्ता घमिकटा पत्रका चा पत्रकाट पत्रकार और cowardंशी ठीक है तो सही से पड़ा ले ना संस्क्रेथ है ठीक है तो इस पे आपको दोनों से जो आता हूँ वो कर सकते हो, साथ नमबर आपको इससे मिलेंगे इसी टाइप दिये गए पध्यानसों में से किसी एक का संदव साइथ हिंदी में अनवाद कीजिए आपको यहाँ पे दो स्लोक दिये गए है इसी टाइप से अगला क्वेशन चलते, क्वेशन नमबर नाइन की ओर निमलिखित मुहावरों में से किसी एक का आर्ट लिख कर वाग के प्रयोग कीजिए दो नमबर का है ठीक है, चाहे तलवार की धार पर चलना, टका सा जवाब देना या आपका डाल में काला होना और एक पेच पेथा कौन सा नमग मिर्च लगाना ठीक है तो इन चारों में से किसी एक का आपको अर्ट लिखना है जिससे आपको दो नमबर मिल जाएंगे ठीक है इसका करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना इस पूरे गद्यान्स को आपको अच्छे से पहले रीड करना है जब आप इसे अच्छे से पढ़ लोगे तो आपको इन तीनों प्रसनों के उत्तर, यह जो यहां से पूछा गया है तीनों प्रसन पांच नंबर के देख लो तीन परसद यह पूझे गए और इस वाले गड्यांश पर भी तीन परसद पूझे गए आपको क्या करना पहले इस गड्यांश को अच्छे से पढ़ना है जब अभी कर सकते हो ठीक है दोनों में से एक करना है जो आता हो वह कर लो सिंपल कुछ नहीं करना पूरा पढ़ लेना असानी से जब पढ़ लोगे तो आपको इन तीनों के उत्तर इसी गध्यान से मिलेंगे ठीक है तो कर लोगे असानी से अगला नंबर है प्रस संख्या 11 है करा डिमल्कित साभ युकमों का सही अर्थ चैन करके लिखी ए ठीक है आपको जैसे पहला दिए गया वसन और व्यव्यसन तो इन दोनों के अलग अलग अर्थ है आपको बताना इन चारों में कौन साफशन सही कौन साफशन इसे से दूसरा नमबर देख सकतो चार स спасन आपको आशनी पर यह सानी से कर नमबर देख लो निमस्के सब्दों में से किसी एक सब्द के दोत permit कि से अंबर घट विधी नाग इनमें से किसी एक सब्द के आपको क्या करने दो अर्थों को लिखना है तो इससे आपको दो नंबर मिल जाएंगे ठीक है गार नंबर क्वेश्चन देखो निमलिखित वाक्यांसों के लिए सब्ध का चैन करके लिखे जैसे जो आँखों के सामने हो उसे क्या कहेंगे प्रत्य के सामने हो इसके प्रत्य है वाग के लिखे हूए इनको आपको ञख़ना जिस्से को दो नमबर मिलेंगे आगला question देखते हैं तो आपको यह तो पता तो आपको यह तो पता है यह तो हर्माइर पूछे आते हैं तो यह तो आपको एकद़ था प्रप्रबंदक को आवेदान अथा प्राक्ना पत लिको 6 नमबर के जेना पर लगाए। साहर में फैली संक्रामक बिमारी की तरफ दिला दिकारी का ध्याना करसित करने के लिए आवेदन पत्र या पिरात्ना पत्र लिखो ठीक है चाहे नंबर का है चाहे बैंक वाला लिख लो या आपको संक्रामक बिमारी वाला लिख सकते है चाहे नंबर मिलें ठीक है प्रस संख् तो इन पाचों में से आप कोई भी कर सकते हो आपको कितने नमबर पूछा जाता है तो आसानी से आप कर सकते हो भाई या ठीक है तो यह था आपका पूरा सो नमबर आपके पूरे पक्के हो चुके ठीक है यह हिंदी क्लाश 12 का पेपर था जो की यूपी बोर्ड ने अपनी वेबसाइट पे जारी किया है ठीक है और एक एक क्वेश्चन को यार तयार जरूर करना क्योंकि यूपी बोर्ड ने जाई किया तो most important है यह question ठीक है की वेबसाइट खुल के आ जाएगी और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा model paper all subject class इतना लिखा है आपको simple इसी पे touch कर देने ठीक है जैसे आप इस पे touch करोगे ठीक है तो आपको पूरे model paper मिल जाएगे देख सकते हो सारे class का class 9 class 10 class 11 class 12 ठीक है आपको class 12 का download करना यहाँ प अपने model paper download कर लेना ठीक है और मस तरीके से पढ़ाई करना ठीक है तो वीडियो अच्छ लगाओ तो लाइक कर देना और चैनल को भी subscribe कर लेना